नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। एक समय था जब क्रांतिकारियों ने भारत के लिए जान दे दी थी अंग्रेजों के खिलाफ। आज एक समय है दोस्तों कि बच्चे ने यह ठान लिया है कि चाहे साम दाम दंड भेद, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, ब्लूटूथ, पर्चा, मुंह में नकल, कहीं ना कहीं तो लेके जाऊंगा, छोड़ूंगा नहीं। दोस्तों ध्यान रखना, बात कर रहा हूं bihar police की, यानी हां उस राज्य की बात कर रहा हूं जहां पर शिक्षा का स्तर सबसे नीचे है, मतलब जिसका लिटरेसी रेट पूरे देश में सबसे नीचे है, तिरसठ दशमलव छह। दोस्तों इसी में एक भर्ती निकलती है, किसकी? पुलिस कांस्टेबल की भर्ती, बहुप्रतीक्षित भर्ती थी जिसका बहुत बेसब्री से लोग इंतजार कर रहे थे। उस भर्ती को चलते चलते पेपर भी आ गया और दोस्तों जब पेपर हुआ एक अक्टूबर को, तो कुछ लोगों को इस पर आपत्ति हुई। उन्होंने कुछ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, ब्लूटूथ डिवाइसेस, घड़ी और दोस्तों पर्चे बाहर खड़े हुए बच्चों पर सॉल्ड एकदम पेपर देखा और उनको शक हुआ कि पर्चा लीक हो चुका है। बिहार में इसी पेपर को पर्चा कहते हैं। पर्चा लीक हो गया my dear, तो उसकी शिकायत कर दी गई और जब इसकी जांच हुई, साथ ही साथ सरकार इस मामले में आगे निकली, बाकी सब में भले ही पीछे हो, कि इसकी जांच हो गई। और जैसे ही इसकी जांच हो गई मेरे प्यारे, ध्यान रखना यह बात सत्य निकल गई कि हां पेपर में धांधली हो चुकी है, जिन लोगों को ठूंसना था क्या रुपा, वे ठूंस चुके हैं। ठीक है दोस्तों, सरकार ने तत्कालीन प्रभाव से क्या किया, इस भर्ती को एक नोटिस निकाल दिया। आधे बच्चे कहेंगे सर नोटिस तो आपने दिखाया ही नहीं है। दिखा रहा हूं भाई, नोटिस भी तुमको यही दिखाऊंगा, घबराना नहीं है। यह रहा नोटिस के दोस्तों, यही है वो नोटिस। क्या लिखा हुआ है भाई, यहां लिखा हुआ है विज्ञापन संख्या एक दो हजार तेईस। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं पढ़ के सुना रहा हूं, वैसे आपको दिख जाना चाहिए मेरा, देख लीजिए मेरे दोस्तों, यहां लिखा हुआ है विज्ञापन संख्या एक दो हजार तेईस के अंतर्गत bihar police एवं अन्य इकाइयों में सिपाही के पद पर चयन हेतु एक दस एक अक्टूबर को क्या परीक्षा आयोजित होनी थी, उसके संदर्भ में यह नोटिस जारी किया है। देख लीजिए, इस भर्ती में दिनांक एक दस दो हजार तेईस को रविवार को दोनों पालियों में, आपको बताऊं कि छह पालियों में यह परीक्षा होनी थी। कितनी में? छह पालियों में। कितने दिन में? तीन दिन में, एक अक्टूबर, सात अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर। अब पहले ही दिन दोस्तों क्या किया, झंडा गाड़ दिया नकलचियों ने, और इस परीक्षा को क्या किया, पहले दिन की परीक्षा की दोनों पालियों को रद्द कर दिया गया। यह देखिए साफ लिखा हुआ है यहां पर कि पहले एक अक्टूबर की दोनों पारियां रद्द हैं और बाकी के सात और पंद्रह अक्टूबर को जो पेपर होने वाला है, उन बच्चों में बहुत खौफ फैला हुआ था कि पता नहीं पास हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे। दोस्तों ध्यान रखना, पास फेल तो जब होंगे जब पेपर होगा मेरे दोस्त, पेपर ही रद्द हो गया। ध्यान रखना, इसको स्थगित कर दिया गया है और तत्कालीन प्रभाव से स्थगित कर दिया गया आने वाली दोनों दिन की परीक्षा को, सात और पंद्रह। तो कोई पता नहीं अब ये कब होगी। अब अगर ये होगी तो ध्यान रखना भाई, पूरी सतर्कता के साथ होगी। अब काम नहीं चलने वाला उससे अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो से। तो आज ही तैयारी भी ढंग से बिठा लेना। आपके पास एक थोड़ा दुख है तो दूसरा मौका भी है कि आपको ये वर्दी लेनी है, लेनी है तो भाई फिर से क्या करिए, एक बार परीक्षा में अच्छे से अपने अंकों को बढ़ाने के लिए तैयार हो जाइए मेरे दोस्त। और एक बात और ध्यान रखनी है आपको, रद्द तो हो गई है, स्थगित हो गई है, लेकिन भर्ती परीक्षा तो होगी। अब एक चीज और आपको बताऊंगा कि जो बच्चे bihar police का एग्जाम भर चुके हैं उनसे मेरा निवेदन है कि उत्तर प्रदेश की भर्ती को ना छोड़ें। दोस्तों ध्यान रखना, दोनों स्टेट में भर्ती निकली हुई है एक दूसरे के दबाव के कारण, तो भर्ती इनको भी पूरी करवानी है क्योंकि वहां भी इलेक्शन है, और भर्ती दोस्तों उत्तर प्रदेश की भी पूरी होनी है क्योंकि इलेक्शन का जोर वहां पर भी है। जय हिंद, वंदे मातरम। समझता हूं जो मैसेज मैंने दिया है वो आप ले गए होंगे। जय हिंद।